हेलो हाई फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग अच्छे होंगे तो आज मैं सिंपल डिजाइन का स्लीब बनाने वाली हूँ यह डिजाइन बहुत ही इजी है तो प्लीज इस वीडियो को लास तक देखें और अगर यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कर द किया है अब हम इसे फॉल्ड करेंगे और फॉल्ड करने के बाद अच्छे से बराबर कर लेंगे और फिर हम बीच से कट करके इसे दो टुकड़ा कर देंगे अलग-अलग आप देख सकते हो में कट कर दे रही हूँ पूरा स्लीब को एकदम सीधा कट कर देना है तो आप दे मैं पहले पाइपीन लगा लेते हैं तो मैं कपड़े का पाइपीन लगा रही हूँ जो कि वेलबेट का है इसलिए मैंने फॉल्ड नहीं किया है सिंगल ही रखा है पैपीन का कपड़ा को तो इस तरह से सिलाई लगाते हुए उपर से उसके बाद हम इसे अंदर की तरफ फॉल यह बहुत ही सिंपल डिजाइन है तो इसे लास तक देखें गर लास तक आप नहीं देखोगे तो आपको समझ में नहीं आने वाली फिर आप से नहीं बनेगी तो आप देख सकते हो हमारी पाइपीन लग चुकी है हमने एक स्टा कपड़े को कट कर लें तो यह देखें कितनी सुंदर पाइपीन बनके आई है इस तरह से रखने के बाद मैंने दूसरा पहले ही पाइपीन लगा के रख लिया था एक टुक्रे पे तो इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ देख सकते हो फड़ा गेप रखते ह हमें कि निभी अनटी हुआ है तो यहीं अन ngj ये में हमें करना क twist करने है तो हमने इस तरह का कपड़ा फॉल्ड करके रख लिया था ईसे सीधा करके तो आप मैं इससे कट करके दिखाती हूं आपको फ्रोक वगेरा में फीता बनाते हो ना आप सेम वेसे ही ये डोरी बनानी है छोड़ी वाली उसे बाद आप अपने हमाप से कट कर लें इसे तो हमने कट कर लिया है तो मैं इसमें गिंदूगी मैंने कितना लगाया है ना तो एक में ज्यादा एक में कम हो जाएगा इसलिए सगिंती कर लें कि पहले वाले स्लीव में आपने कितना लगाया था उतना ही इसमें भी लगाना है तो मैंने पेपर लिया है उसके उपर में इसे कर रही हूं ताकि इधर उधर नहीं होता है और ज्यादा कम भी नहीं होता है डिजाइन और फिनिस अच्छी आती है देख सकते हो इस तरह से हमें पेपर में आटेच करना है और हमने पेपर में आटेच कर लिया है अब उसके उपर हम स्लीव रखेंगे आप देख सकते हो मैं किस तरह से रख रही हूँ अब हम उस पे पाइपिन के बगल से स्लाई लगाएंगे और पेपर पे हम इसे आटेच कर लेंगे तो आप देख सकते हो हमारा एक कम हो रहा था तो मैं अलग से इसमें अटेज्ट कर रही हूँ तो हमने एक साइट अटेज्ट कर लिया है स्लिप को अब एक तुकड़ा हमें और स्लिप का अटेज्ट करना है इस पर तो इस तरह से हम स्लाई लगा कर सिधा इसे अटेज्ट कर लेंगे आप एक बार पेपर पे ऐसा लगा कि देखो बहुत ही ज्यादा फिनिसिंग और इजी लगती है और अगर आप पिना पेपर के लगाते हो ना तो थोड़ा अच्छा फिनिसिंग नहीं होता टाइम भी हमें हाँ ज्यादा लगता है तो आप देख सकते हो हमने से अ इसे कर लि较द को अब हम पेपर को इससे अलग कर देंगी आप देख सकते हूं कि तो इस तरह से हमें फेपर को निकल लेना है और जो एकस्टा कपड़ा आपका है वह आप कट कर लें ताकि इसकी फिनिसंग अच्छी लगए देखने में तो आप में सिधा कर दिखा रही हूँ आपको है कि देख सकते हों कितनी अच्छी आई है अब हम इसमें आपको डिजाइन बनाना बताएंगे इस तरह से हमें डिजाइन बनाना है सेम इसी तरह बनाना है जैसे हमने आपको दिखा रही हूं तो स्वी धागा लेना है अब देख सकते हों मैं किस तरह से कर रही हूं मैं पहले बीच में से पास कर रही हूं स्वी को इसकी बाद साइड साइड से मैं इसे स्लाइ लगाके खीचूंगी तब यह डिजाइन बन के आएगा यह डिजाइन सभी को बनाना आता होगा और जिसे नहीं आता है वो ध्यान से देखें समझ में आ जाएगा क्योंकि यह बहुत हीजी है तो अब हम इसमें मोटी लगाएंगे इस तरह से डिजाइन हमारा बन गया है तो अब हम इसे बीच में सुईक को पास करते हुए इसमें मोटी डालेंगे और फिर एक दो बार मोटी पे भी हम अच्छे से टाइट कर लेंगे सलाई लगा कर तो इसी तरह हमें पूरा डिजाइन बनाना है सभी को आता होगा लेकिन मुझे तो डिजाइन दिखाना पड़ेगा क्योंकि जिसे नहीं आता है उसे समझ में नहीं आएगा तो जिससे नहीं आता है वो ध्यान से देखें आप में किस तरह से करूंगी तो यह तो हमारा एक डिजाइन बनके रेडी हो गया है अब मैं दूसरा इसी तरह बना के दिखाती हूं आपको तो ध्यान से देखें कर दो तो बनके देखें आपको तो इसी तरह से हमें पूरे में सेम उसी तरह से डिजाइन बनेगा तो आईए फड़ा फट लगाते हैं इसमें मोंती अटेज करना है तब यह अच्छा लगेगा और एक बात और अगर आपको यह डिजाइन नहीं बनाना है तो आप सिंपल भी इसी तरह सकते हो जैसे आप दे लेकिन अगर आप इस तरह से डिजाइन बनाते हो ना तो स्लीप की लुप पहुत ज्यादा चेंज हो जाता है जब आप पहनते हो तो इतना सुन्दर आए पहता है जब वह हैंड पे दिखता है ना डिजाइन तो बहुत ही ज्यादा सुन्दर लगता है देखने में तो एक बाद ज़रू ट्राइ करें इस डिजाइन को बहुत ही इजी है और आसान भी तो आप दिख सकते हो मैंने सभी अटेज कर लिया है हमारा एक बचा हुआ है तो उसे भी हम अटेज कर लेंगे आप चाहे तो फुल स्लिप भी बना सकते हो यह फुल नहीं है तो आप चाहे तो इसे कलाई तक रख सकते हो कलाई तक रखोगे तो यह और भी ज्यादा सुन्दर लगेगी तो आप देख सकते हो हमारा स्लिप बन के रेडी हो चुका है तो इस तरह से हमें बनाना है तो अब हम एक साइड में पट्टी लटेज करेंगे तभी हमारा पूरा कम्प्लीट हो जाएगा इस तरह से तब हम एक्स्ट्रा कपे को कट कर लेंगे और इससे फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे तो आप देख सकते हो हमने पट्टी भी लगा ली है निशे साइड और हमने इस प्लीप को पुरा रेडिक कर लिया है देख सकते हो कितना सुन्दर लग रहा है देखने में तो आप भी ट्राइ करें प्लीज प्रेंज आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करें और अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर ऐसी ही वीडियो आपको देखनी है तो हमारे फैशन डीजी को सस्क्राइब करें ताकि आपको ऐसी ही डिजाइन वाला वीडियो आपको मिलता रहे और आपको कैसी वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट कर सकते हो अगर आप कमेंट करोगे तो मैं उसी तरह का वीडियो बनाने की कोशिस करूँगी तो आप हमें कमेंट कर सकते हो तब तक के लिए बाई बाई मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू बाई बाई